देश के नागरिकों को 13 से 15 अगस्त के बीच अपने घरों में राष्टिय द्वच फेराने के लिए प्रिद करने की केंद्र सरकार ने हर घर तिरंगा अभियान शुरू किया है सरकार का लक्ष है कि देश के करीब 25 करोड घरों में तिरंगा फेराया जाए इसके लिए केंद्र सरकार संस्कृति मंत्राले ने तमाव राज्जियों और व्यापारिक संगठनों से तिरंगा अभियान में भाग्यदारी के लिए संपर्क किया है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी सोशल मीडिया अकाउंट्स पर अपनी डिस्प्ले बिच्चर बदल दी है उन्होंने अपनी डीपी की जगे तिरंगे की तस्विर लगाई है मन की बात में देशवासियों से उन्होंने अपिल की थी कि वो भी ऐसा करें थी इसी मुद्दे पर वरिष्ट पत्रकार दीपक चोरसिया का एक ट्वीट वाइरल हो रहा है दरसल उन्होंने अपने ट्वीट में लिखा पियम मोदी का हर घर तिरंगा अभियान एक सरानिय फैसला है तिरंगे को लेकर प्रधान मंत्री के प्यार को देख विपक्ष को ये लगता है कि तिरंगा किसी पार्टी का हो गया ऐसा सोचने वालों की सोच का क्या कहा जाए अपने राश्ट के प्रतीक के लिए शृधा सम्मान तो हर किसी में होना ही चाहिए तिरंगे पर राजनिती नहीं होनी चाहिए दीपक चोरसिया के स्ट्वीट पर क्या है आपकी राए हमें कमेंट कर बताएं वीडियो को लाइक करें शेर करें और आपके अपने चैनल समाचार फोर मीडिया को सब्सक्राइब करें